हाई हेलो नमस्कार कसकाई दोस्तो बारिष का मौशम तो सब कोई अच्चा लगता है और गरμी के दिनों में तो बारिष का इंतजार होता ही है जब बारिष की बुंदे सुकी दर्टी पर पड़ती है तो एक अलग सी खुश्बू आती है और उसी खुश्बू के सब लोग दीवाने होते है लेकिन कि आपको पता है कि ये खुश्बू क्यों आती है क्या है इसके पीछे का कारण तो आज हम इसका पता ही लेते है तब तक चैनलन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपको दीखें मिट्टी के खुश्बू आने के मक्यता तीन कारण है पहला कारण तो ओजोन का होना है बारिश के बाद ओजोन गैस वायू मंडल में फेल जाता है और उसकी थोड़ी मातरा पानी में घुल जाती है इसकी वज़ा से मिट्टी से खुश्बू आती है दुसरा कारण है बैक्ट्रिया का होना वाज्यानिको के अनुसार मिट्टी में एक अलग प्रकार का बैक्ट्रिया पाया जाता है जिसके कारण भी महक आती है और तीसरा कारण यह है कि पेडों का लगातर तेल स्त्रावित करना जब बारिश आती है तब उसकी बूंदों के साथ यह तेल तेजी से वातावरन में फेल जाता है एक रिसर्च के अनुसार वज्यनकों ने बताया है कि बारिश, पानी और मिट्टी कुछ इस प्रकार की प्रक्रिया करते है जिसे एक अजिपसी खुशबू या सुगंद आ दी है तो दोस्तों मिट्टी से आने वाली सुगंद का कारण अपने जान लिया है आपको मिट्टी के सुगंद कैसी लगती है कमेंड बॉक्स में जरूर बताई मिलते एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद